Hi beauty, so welcome back to my YouTube channel Styleup Shiksha, myself Shiksha Singh. आज मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। जो ये रहा मेरा फाइनल लुक आप लोग के सामने, मैं यही साड़ी ड्रेप करके आप लोग को दिखाऊंगी। जो साड़ी बिल्कुल simple saree है, बट जो इसका नीचे का पार्ट आप लोग देख रहे हो वो भारी सा है। ये भारी साड़ी और सिंपल साड़ी से आप कैसे साड़ी ड्रेप कर सकते हो वो सारा टिप्स मैं आप लोग को बताने वाली हूँ। ये रहा मेरा लास्ट वाला कॉर्नर। लास्ट वाला कॉर्नर पहले आप एक नॉट बना लीजिए लास्ट वाले कॉर्नर को। जब नॉट बना लो तो उसे क्या करना है आपको, ये नॉट इसलिए बनाया जा रहा है कि आपका जो साड़ी, आप अगर कॉटन का पेटीकोट बेयर करते हो तो उसमें तो फैब्रिक निकलता नहीं है। अगर आप शेप बेयर वाला पेटीकोट बेयर करते हो तो उसमें फैब्रिक खींच कर निकल जाता है। तो ऐसे अगर नॉट आप बनाना चाहते हो तो ऐसे अगर नॉट बना के आप टक करोगे बेसिक राउंड तो आपका बेसिक राउंड बिल्कुल ही वैसे ही रहेगा, बिल्कुल ही थोड़ा सा भी बेसिक राउंड निकलने वाला नहीं है। तो यही ट्रिक है। ऐसे ही अगर आप लोग भी बेसिक राउंड टक करना चाहते हैं नॉट बना के तो आप लोग भी नॉट बना के टक कर सकते हो। सो मेरा फर्स्ट राउंड जो है वो कंप्लीट होने वाला है। सामने का टकिंग मैंने कंप्लीट कर लिया है, बस इधर उधर का जो थोड़ा बहुत फैब्रिक है उसे मैं अच्छे से सेट करते हुए बेसिक राउंड मेरा कंप्लीट हो गया है। अब बारी आती प्लेट्स की। सो पल्लू का प्लेट्स बहुत ही इजी तरीके से रेडी हो जाएगा क्योंकि ये Georgette में है ये साड़ी। तो Georgette की साड़ियाँ आप लोग जानते होंगे प्लेट्स उसका चाहे वो ऊपर का प्लेट्स हो या फिर नीचे का प्लेट्स हो, प्लेट्स अच्छी तरीके से रेडी हो जाते हैं, उसमें ज़्यादा प्लेट्स को बैठाना नहीं पड़ता है। सो वन बाई वन करके सारे फैब्रिक को मैं प्लेट्स में अरेंज कर दे रही हूँ। जब सारा प्लेट्स आपका अरेंज हो जाए तो उसे आपको झटक लेना है, जिससे आपका एक भी प्लेट्स इधर उधर छिपा ना रहे और सारा प्लेट्स अच्छे तरीके से अरेंज हो जाए। एंड then आप लोग देख ही रहे हो मैं सारा प्लेट्स अपने लेफ्ट हैंड से वन बाई वन करके अच्छी तरीके से सेट करते हुए उसे बैक साइड से घुमाते हुए अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे सेट कर लूँगी। ये आपको ध्यान देना है, आप पहले ही अगर घुमा के प्लेट्स अरेंज करते हो तो आपको घुमाना नहीं है। अगर आप नहीं घुमाते हो प्लेट्स अरेंज कर लेते हो तो आपको घुमाना पड़ेगा। सो, मेरा लेफ्ट शोल्डर पे सारा प्लेट सेट हो चुका है। उसे एक सेफ्टी पिन से मैं सारे फैब्रिक को लेते हुए अपने ब्लाउज में से अटैच करते हुए एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लूँगी। जब मेरा सारा फैब्रिक अच्छी तरीके से सिक्योर हो जाए तो आप लोग देख रहे हो, आप अपने फैब्रिक को एक बार इधर उधर वाला फैब्रिक जो हुआ अगर रहेगा आपका फैब्रिक तो अच्छी तरीके से आपको सेट कर लेना है, नहीं तो उसी सेफ्टी पिन में आपका जो फैब्रिक होता है वो लग जाता है तो बाद में आपको प्रॉब्लम होती है। तो ऐसा कुछ ना हो तो आपको सेट कर लेना है। ये रहा मेरा साइड का शेप वाला फैब्रिक जो मैं बैक साइड से, अगर आपका बैक साइड ना दिखे ऐसा कुछ आप लोग चाहते हो तो आप अपने फैब्रिक से ढक सकते हो। सो ये रहा बैक साइड का फैब्रिक जो मैं प्लेट्स में अरेंज करते हुए अपने लेफ़्ट वाले पैर को छोड़ के क्योंकि लेफ़्ट वाले पैर में आपको नहीं करना है, उसी पैर पे आपका साइड का शेप बनेगा, इसलिए आपको राइट वाले पैर पे एक सेफ्टी पिन से सारे फैब्रिक को लेकर सिक्योर कर देना है। सिक्योर करने के बाद आप लोग देख ही रहे हो जो ये फैब्रिक है आपको राइट पैर पे ही सेट करना है, जिससे आपका साइड का शेप बहुत ही अच्छे से आए। एंड then अब बारी आती प्लेट्स की, तो राइट साइड से प्लेट्स अरेंज करना स्टार्ट करूँगी। अपने थ्री फिंगर की सहायता से मैं सारे फैब्रिक को प्लेट्स में अरेंज कर लूँगी, वो भी चौड़े चौड़े प्लेट्स में, क्योंकि पतले प्लेट्स में तो अरेंज नहीं करेंगे, इसलिए चौड़े प्लेट्स में अरेंज करके आप सारे फैब्रिक को झटकते हुए वन बाई वन करके सिक्योर करते हुए अपने बेली बटन के सामने टक कर लीजिए। जब आप अपने बेली बटन के सामने टक कर लो तो उसके बाद आपको क्या करना है, अगर फैब्रिक बचा है तो आप उसी के डायरेक्शन में अच्छी तरीके से सेट कर सकते हो, अगर नहीं बचा है तो भी आपको अच्छे से सेट करना पड़ेगा। एंड अगर आपको साड़ी काफ़ी देर तक रखना हो तो आपको सारे प्लेट्स को लेकर एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेना है। This is my final look आप लोग के सामने ही है मेरा फाइनल लुक। मेरा फाइनल लुक बहुत ही ज़्यादा प्रीटी लग रहा है, वो भी बॉडी पे बहुत ही प्यारा सा दिखाई दे रहा है, आप लोग देख ही रहे हो। उसका जो लुक है, साइड का जो लुक है वो तो अच्छे से आप लोग को दिखाई दे रहा होगा कि अट्रैक्टिव दिख रहा है। सो अगर ऐसे ही साड़ी आप लोग को भी ड्रेप करना हो तो, तो मेरे लाइक के बटन को हिट कर सकते हो एंड बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.